Welcome back to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम 1848 ईस्वी के फ्रांसीसी क्रांति के क्या कारण थे उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो फ्रांसीसी जो क्रांति हुई थी उसकी कई सारी कारणें मानी जाती है, जिनमें से यहाँ पे कुछ प्रमुख कारण उल्लेखित किया गया है। तो इसमें जो प्रथम कारण था वो है मध्यम वर्ग के शासन का प्रभाव। यहाँ पे मध्यम वर्ग जो था उसके शासन का प्रभाव, राजनीतिक दलों में संगठन का अभाव, जो राजनीतिक दल थे फ्रांस के उसके संगठन में अभाव था। तीसरा जो प्रमुख कारण है वो है समाजवाद का प्रसार और चौथा लुई फिलिप की नीति। तो ये चार प्रमुख कारण माने गए हैं फ्रांसीसी क्रांति के, ठीक है। इस क्रांति का सबसे प्रमुख कारण लुई फिलिप की नीति और जनता में उसके प्रति असंतोष था। ये ऊपर के जो तीन कारण यहाँ पे दिए गए हैं, ये कारण तो महत्वपूर्ण है ही, लेकिन जो सबसे उत्तरदायी माना जाता है वो है लुई फिलिप की नीति, यानी चौथा जो यहाँ पे कारण दिखाया गया है वो। इसके कारण क्या था, जो लुई फिलिप था उसकी जो नीतियाँ थी उनके प्रति जनता में काफ़ी असंतोष था। वो जनता की तत्कालीन समस्याओं को सुलझाने में असमर्थ था। जनता की जो समस्याएं थी वो जब लुई फिलिप के पास जाते थे तो लुई फिलिप क्या करते थे, उनकी उन समस्याओं को सुलझाने में समर्थ नहीं थे। लुई फिलिप के निरंकुशवाद से वहाँ मध्यम वर्ग का प्रभाव बढ़ता जा रहा था। अब लुई फिलिप का क्या हुआ, जो निरंकुशवाद का शासन था उस कारण से वहाँ के समाज में जो मध्यम वर्ग का प्रभाव था वो बढ़ता जा रहा था। उदारवादी मध्य लोगों के लोगों ने संविधानवाद की मांग को राष्ट्रीय एकीकरण की मांग से जोड़ दिया। अब वहाँ पे जो मध्यम वर्ग था वो काफ़ी प्रभाव में आ चुका था, तो उसने क्या किया, उदारवादी मध्य वर्ग के लोग एक साथ मिलकर संविधानवाद की मांग को राष्ट्रीय एकीकरण की मांग के साथ जोड़ दिया और इसी से ये क्रांति शुरू हो गई और ये क्रांति 1848 ईस्वी में शुरू हुई थी। तो इस तरह से हम इसके क्या कारण थे उसका आंसर लिख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप नेक्स्ट question किस question का आंसर जानना चाहते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।